अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. एक newrecipe के साथ मैं आप सबको welcome कहती हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही मज़ेदार कबाब्स की रेसिपी। आप इसको मिनी burger भी कह सकते हैं। बच्चों के लिए बहुत ही मज़ेदार सी ये रेसिपी है। बच्चे अगर रोज़ा रखें उनको आप ये रेसिपी ज़रूर बना कर दीजिएगा, इंशाल्लाह उनको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, बहुत ही सिंपल से इंग्रेडिएंट्स हम यूज़ करेंगे। तो रेसिपी को बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन आपको मिलें। चलिए जल्दी से मज़ेदार सी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए होंगे बॉइल्ड aloo. तो यहाँ पर मैंने aloo अच्छे से बॉईल कर लिए थे, ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लिए थे। नमक ऐड कर देंगे, साथ ऐड कर देंगे इसमें काली मिर्च। हर चीज़ अपने हिसाब से आप ऐड कर लीजिएगा। इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे पिसी हुई लाल मिर्च, साथ इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा सूखा धनिया, वो भी पिसा हुआ ऐड करेंगे, हरा धनिया ऐड कर देंगे और इसके बाद बहुत अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। इस टाइम पर बहुत अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। तो मिक्सिंग के लिए स्पैचुला या फिर हाथों की मदद से बहुत अच्छे से मिक्स कीजिएगा। और ये बात आपने ध्यान में रखनी है कि इसको आपने ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लेना है ताकि बहुत अच्छे से स्मूथ सा इसका मिक्सचर बने। तो बहुत अच्छे से मैं मिक्स कर लेती हूँ हाथों की मदद से। और यकीन मानिए kabab खाने में बहुत ही टेस्टी बनते हैं। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है लेकिन बहुत ही मज़ेदार। तो यहाँ पर देखिए बहुत अच्छे से मैंने इसको मिक्स कर लिया है। इसको करते हैं साइड पर। इन kabab के लिए स्टफिंग बना लेते हैं। तो उसके लिए पहले चिकन को अच्छी तरह से बॉईल कर लिया था, नमक और काली मिर्च ऐड की थी और श्रेड कर लिया है। इसमें ऐड कर देंगे cheese. यहाँ पर जो मैं cheese ऐड करने लगी हूँ ये मोज़रेला चीज़ है। आप चाहें तो कोई भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन इसकी जो लेयर्स हैं वो बहुत अच्छी बनती हैं, तो ये ऐड कर लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसमें ऐड कर देंगे केचप। यहाँ पे जो केचप मैंने यूज़ की है वो चिली गार्लिक केचप है, जिससे बहुत अच्छा सा फ्लेवर आता है। लेकिन अगर आपके पास सिंपल वाली केचप हो तो फिर अलग से कुटी हुई लाल मिर्च, थोड़ी सी आप काली मिर्च और नमक ऐड कर लीजिएगा, जिससे फ्लेवर अच्छा हो जाएगा और फीकी फीकी नहीं लगेगी चिकन और cheese. तो अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और ये स्टफिंग हमारी रेडी हो जाएगी। इसमें कोई भी एक्स्ट्रा से चीज़ ऐड नहीं करेंगे, बस यही चीज़ें हमें चाहिए और इसी से बहुत ज़बरदस्त सी स्टफिंग बनेगी। ये इस तरह से आपने क्यूब्स में इसको कट करना है, छोटे-छोटे क्यूब कट कीजिएगा। यहाँ पर हमें चाहिए होंगे दो अदद अंडे। इसमें ऐड कर देंगे कुटी हुई लाल मिर्च और नमक, ताकि जब हम कोट करें इसमें kabab को तो kabab फीके फीके ना लगें। बहुत अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पर एक गलती हम ये करते हैं कि अंडे को अच्छी तरह से फेंटते नहीं हैं। इस टाइम पर हम एग्स को जितना अच्छा बीट कर लेंगे उतने ही अच्छे kabab बनते हैं और कोटिंग बहुत अच्छी होती है ब्रेड क्रम्स की।
अगर आप एग्स को स्किप करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर स्लरी भी बना सकते हैं, लेकिन स्लरी को थोड़ा थिक रखिएगा, मैदा और पानी की जो स्लरी बनती है वो। तो यहाँ पर थोड़ा सा मैंने ले लिया है मिक्सचर आलू का, अच्छी तरह से इसे स्प्रेड कर लेंगे। हाथों पर हल्का सा मैंने ऑयल लगाया है और इस तरह से स्टफिंग रखते जाएंगे एक एक टेबल स्पून के बराबर या कम ज़्यादा जितनी आप रखना चाहते हैं उस हिसाब से, और इसको कवर कर लेंगे। बहुत अच्छे से ये बाइंड हो जाएगा। आपने देखा है मैंने आलू में कोई भी बाइंडिंग के लिए चीज़ ऐड नहीं की, मतलब जिस तरह से कॉर्नफ्लावर, चावल का आटा या फिर ब्रेड क्रम्स वगैरह ऐड किए जाते हैं, सिंपली हम इसको बनाएंगे। इस तरह से कवर कर लेंगे और kabab के लुक दे देंगे। इसकी अगर आप शेप सिलेंडर वाली करना चाहते हैं वो भी बना सकते हैं, वो भी काफ़ी आसान है, लेकिन इसकी लुक हमने देनी है मिनी बर्गर्स की और उसके लिए कोटिंग इसकी बहुत अच्छे से करेंगे। तो कोटिंग का प्रोसेस आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। तो यहाँ पर फटाफट से इस तरह से सारे kabab रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो मैंने kabab रेडी किए हैं उनका साइज़ थोड़ा सा बड़ा रखा है और थोड़ा सा इनको मोटा बनाया है। स्टफिंग बहुत अच्छे से की है। इसके बाद अब हमने कोटिंग स्टार्ट करनी है। तो सबसे पहले एक एक kabab को उठाते जाएंगे, उसको डिप करते जाएंगे एग में। इसी तरह से ब्रेड क्रम्स हमने बहुत अच्छे से कोट करने हैं। फ्रेश ही घर में बना लीजिएगा, बहुत आसानी के साथ घर में बन जाते हैं और इनकी कोटिंग भी बहुत अच्छी होती है। यहाँ पर अच्छे से मैंने डिप कर दिया है एग्स में और इसी तरह से दो मैं बना लूँगी। अगर इस टाइम पर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है, रेसिपी अच्छी लग रही है तो काइंडली चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन आपको मिलें। तो अच्छी तरह से अब हमने कोटिंग करनी है ब्रेड क्रम्स की। यहाँ पर बहुत अच्छे से दबा दबा के हम लगाएंगे ब्रेड क्रम्स। अगर आप फ्रेश ब्रेड क्रम्स यूज़ करेंगे तो यकीन मानिए इन kabab का फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा, इसके ऊपर कोटिंग बहुत अच्छी होगी और काफ़ी देर तक जो ब्रेड क्रम्स हैं ऊपर स्टे करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं प्रेस कर कर के अच्छी तरह से कोट कर लूँगी ब्रेड क्रम्स को और इसके बाद हमने दोबारा से इनके ऊपर कोटिंग करनी है। क्योंकि हम इसको लुक देने लगे हैं मिनी बर्गर्स की, तो यहाँ पर बहुत अच्छे से मैंने इसे डिप कर लिया है दोबारा से एग में अच्छी तरह से और इसके बाद हमने दोबारा से कोट कर लेना है ब्रेड क्रम्स में। यानी कि आपने दो दफ़ा इसे डिप करना है एग में और दो दफ़ा ही ब्रेड क्रम्स लगाएंगे, जिससे क्या होगा ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी से बनेंगे ये और अंदर से जब इनकी लेयर्स आती हैं चीज़ की वो बहुत अच्छी लुक देती हैं। बच्चे बहुत इंजॉय करेंगे। आप ये ज़रूर रेसिपी ट्राई कीजिएगा। तो बहुत अच्छे से मैंने कोटिंग कर ली है और इनको आपने स्टे दिलवाना है तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए ताकि थोड़ा सा अंडा और ब्रेड क्रम्स ऊपर अच्छे से लग जाएं। और इसके बाद हम इन्हें फ्राई करना स्टार्ट करेंगे। ऑयल गरम करने के लिए रख लीजिएगा और इस तरह से हम इनको ऐड करते जाएंगे और जब लगेगा कि एक साइड बहुत अच्छे से कुक हुई है तो उसके बाद टर्न करते जाएंगे।
पहले इनकी एक साइड को बहुत अच्छे से कुक होने दीजिएगा, उसके बाद इनको फ्लिप कीजिएगा। अक्सर औक़ात इस तरह से होता है कि अभी वो कच्चे ही होते हैं कबाब और हम उन्हें टर्न कर देते हैं तो ऊपर जो कोटिंग की होती है ब्रेड क्रम्स वगैरह की वो उतर जाती है। तो बहुत अच्छे से पहले कुक कीजिएगा, उसके बाद टर्न कीजिएगा। उसके बाद हमने इनको दूसरी साइड से भी बहुत अच्छी तरह से पकाना है और बाद में हम इनको परफेक्ट सा कलर दे देंगे। पहले ही तेज़ आंच पर इनको कुक नहीं कर लीजिएगा, फ्लेम जो है मीडियम टू लो की तरफ ही रखिएगा। यहाँ पर देखिए बहुत ही ये क्रिस्पी से बन चुके हैं और अंदर जो चीज़ है वो भी बहुत अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। वो मैं अभी दिखाऊंगी आपको कि किस तरह से अंदर लेयर्स बनी हैं। तो माशाल्लाह से बहुत अच्छे से ये फ्राई हो चुके हैं, बहुत अच्छा सा कलर आ चुका है। अब हम इनको निकाल लेते हैं और आप देख सकते हैं किस कदर ये क्रिस्पी हैं और ब्रेड क्रम्स बहुत अच्छे से ऊपर कोट हुए थे, बिल्कुल भी ब्रेड क्रम्स ऑयल में नहीं जाएंगे। आप बस उनको 15 मिनट के लिए ज़रूर स्टे दिलवाइएगा। अक्सर औक़ात इस तरह से होता है कि ब्रेड क्रम्स ऑयल में बिखर जाते हैं, वो चीज़ बिल्कुल नहीं होगी। तो I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। बहुत ही सिंपल सी लेकिन बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी है, बच्चे ज़रूर इंजॉय करेंगे इसे। और जो चिकन मैंने ऐड की थी उसमें मैंने कोई भी वेजिटेबल ऐड नहीं की, क्योंकि अक्सर औक़ात इस तरह से होता है कि बच्चे वेजिटेबल लाइक नहीं करते, वेजिटेबल निकाल देते हैं और चिकन खाने को पसंद करते हैं। तो ये रेसिपी ज़रूर आप ट्राई कीजिएगा, बच्चों को बना कर दीजिएगा और इसकी लेयर्स चेक कीजिए कितनी ज़बरदस्त बनती हैं। ये मेक एंड फ्रीज रेसिपी नहीं है, लेकिन अगर आप 3 से 4 दिन के लिए इनको एंजॉय करना चाहते हैं तो आप बहुत ही अच्छे तरह से इनको फ्राई कीजिएगा। जिस तरह से मैंने सारा प्रोसेस बताया है सेम उसी तरह से। उसके बाद आपने इनको ठंडा करना है, किसी भी बॉक्स में रखना है और फ्रिज में रख लेना है। उसके बाद जब भी आपने इनको खाना हो ओवन में इन्हें गर्म कीजिए और इंजॉय कीजिए। I hope recipe अच्छी लगी होगी, फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।